इस तंदूरी चिकन पर मैंने मसाले की डबल कोटिंग की है, जिससे ये तंदूरी चिकन जो है एकदम चटाकेदार, चटपटा सा जूसी बनकर तैयार है। इसे आप अगर इस तरह एक बार बनाएँगे तो बार बार इसी तरह तंदूरी चिकन बनाएँगे। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Zeenat in the kitchen में आप सबका बहुत बहुत वेलकम है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं एकदम मसालेदार तंदूरी चिकन, वो भी बिना ओवन और बिना tandoor के। तो इसके लिए यहाँ पर चिकन के एक किलो पीसेस लिए हैं मैंने तंदूरी बनाने के लिए, और इस चिकन को मैंने विनेगर लगाकर अच्छी तरह धोकर साफ करके रख लिया है। विनेगर या फिर नमक का इस्तेमाल करके अगर चिकन को धोएंगे तो चिकन में स्मेल नहीं आएगी। तो आप देखिए चिकन के पीसेस पर इस तरह हमें कट लगा लेना है। इससे जो है मसाला अंदर तक अच्छी तरह जाएगा और चिकन एकदम मसालेदार बनेगा। तो ये देखिए लेग पीसेस के तरफ भी हमें इस तरह अच्छे से कट लगाने हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही मज़ेदार और आसान रेसिपीज आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो यहाँ देखिए चिकन को इस तरह अच्छे से कट लगा कर रख लेंगे सारे पीसेस पर। तो अब अच्छे से मैंने सारे पीसेस पर इस तरह कट लगा लिए हैं। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले नमक डालते हैं एक चम्मच, एक छोटा चम्मच नमक है ये, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालते हैं। यही तंदूरी चिकन रेस्टोरेंट्स और फास्ट फूड में बहुत महंगा होता है। उसी के आधे प्राइस से हम घर पर चिकन लाकर इस तरह मज़े का तंदूरी चिकन बनाकर मन भर के खा सकते हैं। तो यहाँ पर एक चम्मच अदरक का लहसुन का पेस्ट डालेंगे और आधा नींबू का रस निचोड़ेंगे। अब ये हमारा फर्स्ट मैरिनेशन होगा चिकन का। नींबू के रस को अच्छी तरह इस पर निचोड़ने के बाद अच्छी तरह अब सारा मसाला चिकन पर लगा लेंगे और फिर इसे 15 से 20 मिनट के लिए मैरिनेट होने देते हैं। तो देखिए सारे पीसेस पर अच्छी तरह मसाला लगा दिया है मैंने। अब इसे रख देते हैं मैरिनेट होने के लिए। 20 मिनट के लिए मैंने चिकन को रख दिया था और ये देखिए चिकन में से ऐसे पानी निकलेगा। तो ये जो है पानी हमें इस्तेमाल नहीं करना है, इसमें से पीसेस को ही सिर्फ निकाल लेंगे। तो चलिए अब इसकी सेकेंड मैरिनेशन करते हैं। यहाँ मैंने 400 ग्राम एकदम गाढ़ी वाली दही ली है। अगर आप नॉर्मल पैकेट वाली दही भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो थोड़ी देर पहले छन्नी में डालकर रख दीजिए, उसमें से पानी सारा निकल जाएगा। उसके बाद इस तरह गाढ़ा दही निकलेगा। तो उसे लेंगे और इसमें डालते हैं दो चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर और इसमें डालते हैं एक चम्मच काला नमक। इसे ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। काली मिर्च का पाउडर डालते हैं आधा चम्मच भर के।
और ये है चाट मसाला पाउडर एक चम्मच एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर। अदरक और लहसुन का पेस्ट डालते हैं एक चम्मच भर के। देखिए, chicken मैरिनेट करने के लिए भी हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट इस्तेमाल किया था, इसलिए अभी एक चम्मच ही डालेंगे। दो चम्मच कसूरी मेथी को तवे पर हल्का सा भूनकर क्रश करके डाल रही हूँ। कसूरी मेथी को इस तरह भूनकर अगर क्रश करके डालेंगे तो इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा, तो इसे भी ज़रूर डालिएगा। दो से तीन टेबलस्पून जितना तेल डालेंगे। आप चाहे तो इसमें सरसों का भी तेल डाल सकते हैं, लेकिन सरसों का तेल का फ्लेवर हर किसी को पसंद नहीं आता, तो यहाँ पर मैं भी नॉर्मल ही तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आधा नींबू का रस निचोड़ेंगे इसमें। पहले भी हमने मैरिनेशन में आधा नींबू का रस डाला था और आगे भी हमें नींबू का इस्तेमाल करना है, इसलिए अभी हमें सिर्फ आधा ही इसमें डालना है। नींबू के रस से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आधे चम्मच से भी थोड़ा सा कम तंदूरी फूड कलर डालेंगे इसमें। इससे जो है फास्ट फूड और रेस्टोरेंट्स में मिलने वाले तंदूरी चिकन की तरह इस पर भी कलर आएगा। अब सारे मसालों को अच्छी तरह एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं एकदम कलरफुल ये मसाला लग रहा है। और जैसे जैसे मसाला मिक्स कर रही हूँ इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसाले की। अब chicken के पीसीस को इसमें रखकर अच्छी तरह मसाला लगाएंगे सारे पीसीस पर। तो देखिए जहाँ पर कट्स हैं वहाँ पर मसाले को अच्छी तरह लगाकर ऐसे रब करेंगे, इससे जो है मसाला अंदर तक जाएगा और chicken में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो देखिए सारे पीसेस पर इस तरह रब करते हुए मसाले को लगाएंगे। और इस मसाले को लगाने के लिए देखिए ऐसा चौड़ा वाला ही बर्तन लीजिएगा, इससे जो है मसाला अच्छी तरह लगा पाएंगे chicken में। तो फूड कलर थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा और ऐड कर दिया इसमें। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया मसाला लग चुका है chicken के पीसेस पर। और जो थोड़ा सा मसाला इसमें बचा है इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। इस तरह नॉनस्टिक कढ़ाई होगी तो अच्छा होगा क्योंकि इसमें मसाला जो है लगेगा नहीं, या फिर आप तवा भी इस्तेमाल कर सकते हैं नॉर्मली। कढ़ाई गर्म कर लेने के बाद मैंने इसमें दो चम्मच तेल डालकर गर्म कर लिया है और एक एक chicken के पीसेस को इसमें रखेंगे। जितने इसमें डाल सकते हैं उतने ही डालिएगा। और फिर देखिए गैस की फ्लेम मैंने स्लो रखी है। अब लो फ्लेम पर ही इसे ढककर थोड़ी देर पकाते हैं। तीन से चार मिनट के लिए इसे पकाते हैं एक साइड और दूसरी तरफ फिर पलटते हैं।
तो ये देखिए, तीन से चार मिनट हो चुके हैं, अब इन्हें पलट लेते हैं। अब इसी तरह chicken के दूसरे साइड भी ढककर पका लेते हैं। तो दूसरी तरफ़ भी पका लिया है मैंने और जहाँ जहाँ पर देखिए chicken आपको लग रहा होगा कि कच्चा है तो चिमटे की मदद से ऐसे chicken को पकड़कर थोड़ा सा गर्म होने दें। तो आप chicken को निकाल लेते हैं और जो कढ़ाई में मसाला थोड़ा सा लगा हुआ है उसे निकाल लेते हैं और फिर दूसरे पीसेस को भी इसी तेल में डालकर इसी तरह फ्राई कर लेते हैं। ये तंदूरी चिकन सबके फेवरेट होती है स्टार्टर की डिश में तो इसे हर कोई खाना पसंद करता है। अब बचे हुए दोनों पीसेस को इसमें डालकर इन्हें भी अच्छी तरह भून लेते हैं। जब तक ये दोनों पीसेस पकते हैं, चलिए चटनी बना लेते हैं इसके लिए। तो चटनी बनाने के लिए एक मिक्सर जार में एक मुट्ठी भर के हरा धनिया डालेंगे और एक मुट्ठी भर पुदीना। धनिया और पुदीना ताज़े होंगे तभी चटनी बहुत टेस्टी लगेगी। इसमें दो हरी मिर्चें डालते हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छह लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा जीरा पाउडर भुना हुआ। और उसके बाद काली मिर्च का पाउडर भी डालते हैं, दो से तीन चुटकी जितना। और यहाँ पर आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर डालेंगे, इससे चटनी टेस्टी बनेगी। और थोड़ा सा नमक डालते हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमने चाट मसाला पाउडर इसमें डाला है। अब डालते हैं दही। दही डालने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस और फिर इसे अच्छी तरह पीस कर रख लेते हैं। ये चटनी तंदूरी चिकन खाने के लिए एकदम परफेक्ट है। स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि तंदूरी चिकन पर डबल कोटिंग की है। तो chicken के पीसेस को निकाल लेने के बाद जो इसमें तेल बचेगा उसी में बटर डालते हैं तीन से चार चम्मच जितना। आपकी जितनी मर्ज़ी इसमें बटर डाल सकते हैं। बट तो बटर को बिना स्किप किए ज़रूर डालिएगा, इससे जो है इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब बचा हुआ जो मसाला हमने रखा था इसे डाल लेते हैं। सारा मसाला जो है अच्छी तरह इसमें डालकर मिक्स करें और फिर इसमें हम दो से तीन चीज़ें और डालेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा। तो देखिए बहुत अच्छी तरीके से मसाला जो है बटर में मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं चिकन मसाला पाउडर एक चम्मच भर के और उसके बाद आधा नींबू का रस और निचोड़ेंगे इसमें। तो मसाले को चखकर देखिएगा, अगर नमक की ज़रूरत होगी तो इस समय आप थोड़ा सा इसमें मिला सकते हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर या फिर जायफल का पाउडर भी आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं इसमें दो से तीन चुटकी जितना। दो से तीन मिनट में ही ये मसाला बहुत अच्छी तरीके से पक जाएगा। तो देखिए मसाला जब पकेगा तो बटर ऐसे अलग होगा मसाले से। तो गैस की फ्लेम देखिए बिल्कुल स्लो है। अब chicken के पीसेस को ऐसे एक एक करके मसाले में डालेंगे और ऊपर से इसके अच्छी तरह मसाला लगाएँगे। इससे जो है मसाला एक बार और अच्छी से लग जाएगा chicken के ऊपर। कलर देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। तो इसी तरह एक एक पीसेस को अच्छी तरह मसाला लगाकर निकाल कर एक प्लेट में रख लेते हैं। और।
अब chicken के पीसेस को हमें स्मोकी फ्लेवर देना है, इससे जो है एकदम परफेक्ट तंदूरी चिकन बन जाएगा। तो सारे पीसेस को पहले मसाला लगाकर निकालेंगे। अब गैस की बिल्कुल लो फ्लेम पर स्टैंड रखेंगे इस तरह। मैंने देखिए अवन में जो स्टैंड होता है उसी को रखा है। आप कोई भी जालीदार ऐसा स्टैंड रख सकते हैं। अब chicken के पीसेस को इसके ऊपर रखकर चिमटे की मदद से देखिए अलटते पलटते हुए थोड़ा सा हम भून लेंगे। तो देखा आपने फ्रेंड्स कितना आसान है ये बिना अवन या फिर बिना tandoor के भी chicken तंदूरी बनाना। तो इसी तरह सारे पीसेस को आप भून लीजिएगा गैस की फ्लेम पर। और यहाँ देखिए मैंने गार्निश किए हैं कुछ प्याज की कटी हुई स्लाइसेस पर और पुदीने के पत्ते और वो जो चटनी बनाई थी हमने उसे भी मैंने एक कटोरी में रख दिया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी।
वीडियो को लाइक और चैनल को।
सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.